Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, UP police के अंदर जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें रीजनिंग के क्वेश्चंस की आंसर भी मैं करवा रही हूँ। तो यहाँ पे फर्स्ट देखो, एक व्यक्ति घर से सूर्य की ओर 10 किलोमीटर चलता है, फिर दाएँ मुड़ता है, 5 किलोमीटर चलता है, फिर से दाएँ मुड़ता है, 11 किलोमीटर चलता है, फिर से दाएँ मुड़ता है, 5 किलोमीटर चलता है, फिर से बाएँ मुड़ता है और 1 किलोमीटर चलता है। तो वह व्यक्ति अपने घर से कितनी दूरी पे है? तो इस जो क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर है आपका वो डिस्टेंस से संबंधित क्वेश्चन है, 2 किलोमीटर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है निम्न में से प्रश्न में से कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें से विषम को छोड़कर कुछ समान विशेषताएं हैं, आपको इनमें से विषम जो है वो ढूंढना है। तो यानी कि इन चारों में से जो डिफरेंट है वो कौन सा है? तो डिफरेंट की बात करें तो यहाँ पे स्टर्न, स्टर्न जो वर्ड है ये आपका डिफरेंट है चारों ऑप्शंस में से, तो ऑप्शंस ए यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जो ये क्वेश्चन है ये सीरीज से संबंधित क्वेश्चन है, यानी कि कुछ इस प्रकार की सीरीज जिसमें डिफरेंस या एडिशंस आपका करना था। तो दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुने जो श्रृंखला को पूरा करेगा। तो यहाँ पे अगर अपने देखें श्रृंखला को जो आपका पूरा करने वाला है वो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर पाँच सौ पाँच, पाँच सौ पाँच यहाँ पे इसका आंसर होगा। और इसके अंदर जो डिफरेंस लिया गया वो ट्रिपल डिफरेंस का क्वेश्चन यहाँ पे रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में रोमन को I F D A E के रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में वाटर को क्या लिखा जाएगा? तो इसके अंदर जैसे अगर अपनी बात करें आर को, आर को कितने नंबर पे रखा जाता है, तो इंग्लिश के अंदर 18 नंबर पे है। उसी प्रकार से ओ की बात करें तो इसको 15 नंबर पे, तो इनका एडिशंस करके ये वर्ड जो है बनाया गया है। जैसे कि 1 में 8 ऐड किया तो 9 है, तो उस प्रकार से एडिशंस करके ये नेक्स्ट जो कूट वर्ड है ये फाइंड किया गया। उसी प्रकार से वाटर के लिए अगर अपनी कूट वर्ड देखें तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर आपका रहने वाला है वो हो जाएगा options number B, E A B E I. ठीक है, इस चीज़ को आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अपने बच्चों में गंगा के पसंदीदा राम और रेखा है। राम शरद की माँ है जिन्हें इनके मामा मिथुन सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं। परिवार के मुखिया रामलाल है जिनके उत्तराधिकारी इनके बेटे गोपाल और मोहन है। गोपाल और गंगा की शादी को 35 साल हो गए हैं और उनके 3 बच्चे हैं। मिथुन और मोहन के बीच में क्या रिश्ता है? तो मिथुन और मोहन की बात करें तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है आपका भतीजा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक घड़ी दोपहर नून के समय शुरू की जाती है, पाँच बजकर बीस मिनट पर घड़ी की जो घंटे की सुई है वो घूम चुकी होती है। तो यहाँ पे आपका जो एंगल बनेगा वो करेक्ट यहाँ पे 160 डिग्री का एंगल बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 क्वेश्चंस देखो, इसमें एस ए से लंबा है, आर सी से लंबा है, लेकिन वी से छोटा है, एस सी से छोटा है, तो इनमें से सबसे लंबा कौन है? तो सबसे लंबा यहाँ पे अगर अपने देखें।
यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका वी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है उसके अंदर पूछा गया है कि कौन से अक्षर उन लोगों को दर्शाया जाता है जो संयुक्त परिवार में रहती हैं लेकिन ना तो वो विवाहित है और ना ही शिक्षक। तो अगर अपने देखें तो विवाहित के लिए जो यहाँ पे ऑप्शंस लिया गया है रेक्टेंगल का ऑप्शंस लिया गया, तो रेक्टेंगल के अंदर जितने ऑप्शंस है वो हम नहीं लेंगे। और स्कूल शिक्षा, स्कूल टीचर की बात करते हैं तो उसको ट्रायंगल में लिया गया, तो उसके ऑप्शन छोड़ के जो बचता है वो है आपका टी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है आपका टी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ट्वेंटी वन जो क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे इस चीज़ को सोल्व करना है, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आपका रहेगा इलेवन, ऑप्शन ए यानी ग्यारह इसका आंसर रहेगा। किस प्रकार से इस क्वेश्चन को सोल्व किया जाएगा, पहले भाग किया जाएगा बारह में चार का तो तीन और इसका मल्टीप्लाई यानी बारह माइनस तीन प्लस दो, इस प्रकार से इसको सोल्व करेंगे अपने। बोर्ड मास जो रूल है वो इसके अंदर अप्लाई किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ट्वेंटी थ्री जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है निम्न में से, निम्न प्रश्न में से एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार अन्य शब्द दिए गए हैं, एक दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके जो है शब्द बनाया गया। तो ये शब्द जो है आपको ये बताना है कि जो ये शब्द है एप्लीकेशन, इस शब्द से जो वर्ड चारों में से कौन सा जो है नहीं बनाया गया, कैन नॉट बी फॉर्म्ड। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर आपका रहेगा वो होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी जो है यहाँ पे नहीं बनाया जा सकता। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है, एक घनाकार लकड़ी के ब्लॉक की लंबाई छः सेमी, चौड़ाई चार सेमी और ऊंचाई एक सेमी है। चार सेमी एक सेमी माप वाले दो फलक काले रंग से रंगे गए हैं। छः इंटू आठ माप वाले दो फलक लाल रंग में रंगे गए हैं। छः इंटू चार माप वाले दो फलक हरे रंग में रंगे गए हैं। ब्लॉक में एक सेमी भुजा वाले छः बराबर घन छः सेमी भुजा से, एक सेमी भुजा वाले चार बराबर घन चार सेमी भुजा से, तो इस प्रकार से डिवाइड किया गया इनको। यदि काले और हरे रंग वाले घनों को हटा दिया जाता है तो कितने घन आपके शेष रहते हैं? तो यहाँ पे घन जो है टोटल चार आपके शेष रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक पहली, यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है, एक पहली उत्साही एक रहस्यमय बॉक्स को खोलने के लिए एक कोड को याद करने की कोशिश कर रहा है। यह निम्नलिखित इसका विवरण जो है वो इस प्रकार से है कि कोड आपका जो है वो तीन से शुरू होता है और कोड का एंड जो है सात सौ उनतीस जो है इससे। नेक्स्ट जो है दूसरा अंक पहले अंक का दुगना है, तीसरा अंक दूसरे अंक का आधा है। तो इसके लिए जो अगर अपनी कोड देखें तो यहाँ पे आप ऑप्शंस में भी इसको देख सकते हो। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन सी three six three six seven two nine, क्योंकि यहाँ पे लास्ट में थर्ड डिजिट जो है आपकी वो क्या है, half of second digit, half of second digit है और उसी प्रकार से सेकंड डिजिट जो है ट्वाइस है किसकी, फर्स्ट डिजिट की। तो ये रूल आपका यहाँ पे ऑप्शन सी में बिल्कुल करेक्ट लग रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है three six three seven two nine last में।
नेक्स्ट जो रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित एक क्वेश्चन है, तो इसका यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ए बी का भाई है, सी डी का पिता है, ई ई बी की माँ है और ए और डी आपस में भाई है, तो ई और सी किस प्रकार से संबंधित है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी होगा, पत्नी। इसका जो चार्ट है वो मैं आपको बता के यहाँ पे बता देती हूँ कि ए बी का भाई है, ए और बी आपस में भाई है, ठीक है। सेकंड है सी डी का पिता है, यहाँ पे कोई रिलेशन, ई बी की माँ है, यहाँ पे ई जो है वो क्या है, बी की माँ है। ए डी आपस में भाई है, तो ये मतलब तीनों ही आपस में भाई बहन है जो भी है, ठीक है। और सी जो है वो डी का पिता है, तो सी जो है वो डी का पिता है, तो यहाँ पे डी का पिता है, तो इन दोनों के बीच में रिलेशन आपसे पूछा है, डी और ई के बीच में, तो यहाँ पे ई जो है वो क्या है, पत्नी है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे हमें दे रखा है कि वह विकल्प चुने जो दिए गए संयोजन की दर्पण छवि से काफी मिलता जुलता है, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पता लगाएं कि आकृति एक्स में दिए हुए एक्स में दिए हुए टुकड़ों से एक दो तीन चार में से कौन सी आकृति बनाई जा सकती है। तो यहाँ पे जो आकृति बनाई जा सकती है वो तीन नंबर आकृति है आपकी जो बनाई जा सकती है। तो तीन नंबर जो है वो कहाँ पे है, ऑप्शन ए के अंदर, इस प्रकार से आपको दे रखा है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, थर्टी नंबर क्वेश्चन है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका ये डायग्राम होगा फोर्थ नंबर, और फोर्थ नंबर ऑप्शन सी के अंदर दे रखा है, तो अपनी सीरीज के अकॉर्डिंग चेक कर लेना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन देखिए थर्टी टू क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विकल्प निम्न नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक कर्म होगा। तो यहाँ पे जो सार्थक कर्म रहने वाला है वो आपका जन्म एक नंबर, फिर उसके बाद में शिक्षा, शिक्षा के बाद में आपका यहाँ पे रहेगा विवाह है और मृत्यु लास्ट में थ्री, तो एक और लास्ट में थ्री जो है ऑप्शन नंबर डी, इस प्रकार का सीक्वेंस रहेगा एक पाँच चार दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक टोकरी में बारह दर्जन सेब है, दो दर्जन जो है बाद में जोड़े जाते हैं, दस सेब खराब हो जाते हैं जिन्हें हटा दिया जाता है, तो शेष को दो टोकरियों में समान रूप से स्थानांतरित किया जाता है, प्रत्येक में कितनी है। तो यहाँ पे प्रत्येक की बात की जा रही है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर 158 आपका होगा। तो यहाँ पे किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिखना।